हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zyloric टैबलेट के बारे में, जो कि इस दवा का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा गाउट की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Zyloric टैबलेट के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशन का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, डोज क्या है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Zyloric टैबलेट, जो कि आपको है दस टैबलेट की पैकिंग में गैलेक्सो कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन। यह मेडिसिन आपको सौ एम जी, तीन सौ एम जी में भी अवेलेबल हो जाता है। आप जितने एम जी की यह मेडिसिन लेते हैं उस हिसाब से आपका प्राइस डिपेंड करता है। बीस रुपये से चालीस रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाता है। Zyloric टैबलेट में आपको एक ही कॉम्बिनेशन मिलता है, एलोप्यूरिनॉल। एलोप्यूरिनॉल टैबलेट जो कि एक तरीके का एंटी गाउट एजेंट है, ज़ैंथिन ऑक्सीडेज इनहिबिटर है, इस क्लास से यह बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। एलोप्यूरिनॉल इस्तेमाल इसका बहुत ज़्यादा बॉडी में high level of uric acid की समस्या होती है, यूरिक एसिड बॉडी में बढ़ जाता है, तो उन सभी कंडीशनों में यूरिक एसिड लेवल को कम करने के लिए या मेंटेन करने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। यूरिक एसिड बढ़ने के कारण काफ़ी तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है, गाउट की समस्या होने लगती है, जिसमें पेशेंट को जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द होना, जोड़ों का आकार बदलना, जोड़ों में लालीपन, सूजन, बहुत ज़्यादा दर्द होना, चुभन जैसा महसूस होना, इसके साथ ही साथ पैर के अंगुलियों में भी आकार का बदलना और दर्द की समस्या हो जाती हैं, इस तरीके की समस्या होने लगती हैं, क्रोनिक गाउट की समस्या होती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इसे गाउट के पर्पज़ में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे स्टोन के भी कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार पथरी की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे चलाया जाता है। डॉक्टर एक्सपीरियंस और पेशेंट की क्या कंडीशन है, किडनी का स्टोन अगर छोटा है तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। तो इन सभी पर्पज़ों में इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, इनके यह फ़ायदे हैं। डोज की बात करें तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी हेल्थ की कंडीशन क्या है, एज क्या है, वेट क्या है और आपकी प्रॉब्लम किस कंडीशन की है, किस पर्पज़ में आप ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल और इसका डोज डॉक्टर की रेख देख में ही करें, विदाउट डॉक्टर के कंसल्ट के बिना आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें। साइड इफेक्ट की बात करें तो अगर आपको भूख नहीं लगता है, चेहरे पे सूजन होती है, वॉमिटिंग होता है, सर में दर्द हो रहा है, विजन की प्रॉब्लम हो रही है, एक चीज़ दो दिखाई देनी, इस तरीके की समस्या है, तो उन सभी कंडीशनों में आपको सूट नहीं कर और आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। किसे नहीं लेना है, pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार की आपकी कोई भी छोटी सी छोटी बीमारी में अगर आपको कोई भी मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है या किसी प्रकार के आप मरीज हैं तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिए, उसके बाद ही आप इसे इस्तेमाल करें। तो यही था Zyloric टैबलेट के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.